हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी बकरा ईद स्पेशल gosht ke achar की recipe, जो बनाएंगे हम ये साल और खाएंगे आने वाले 3 साल। 2 किलो की क्वांटिटी में हम gosht ka achar बनाएंगे, परफेक्ट मेजरमेंट और परफेक्ट मसाले के रेशो के साथ में। वीडियो आप पूरा फुल से वॉच करना। अगर आप वीडियो पूरा फुल से वॉच करेंगे ना, मेरी गारंटी है कि आपका अचार भी सालों साल ख़राब नहीं होगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आएंगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी रिक्वेस्ट है, ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले देखिए, हमें इस तरीके का 2 केजी मटन लेना है। मटन को हमने 1 घंटे पहले भिगोया है। भिगोने के बाद में देखिए इस तरह के छोटे-छोटे पीस में हमने मटन को कट कर लिया है। जब भी हम gosht ka achar बनाते हैं ना, उसके पीसेस एकदम छोटे-छोटे रहते हैं और मटन को भिगा के रखना ज़रूरी है। किस तर, किस लिए रखना मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं और वॉश करके अच्छी तरह से निथार लिया है। अब इसे डायरेक्ट हम कुकर में ले लेंगे। देखिए इस तरह से इसमें हम डालेंगे सिर्फ हाफ टी स्पून नमक। इसमें नमक एकदम कम यूज़ करना है। और फिर इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। दोनों को जो है तो हमने अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स करना है ताकि नमक और हल्दी जो है तो सारी बोटियों को लग जाए इस तरह से। अब यहाँ पर है तो हमने वाटर यूज़ नहीं करना बिल्कुल भी, क्योंकि अगर हमने वाटर यूज़ किया तो जो है तो इसमें ऑलरेडी मटन में बहुत सारा वाटर एब्जॉर्ब किया है, क्योंकि हमने इसे भिगो के रखा था इसलिए। अब इसे कुकर का ढक्कन ढक देंगे, इसे बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट। जब तक ये बॉईल होता है तो इसके मसाले का रेशो देखेंगे जो एकदम परफेक्ट है, ना इससे ज़्यादा लगेगा ना ज़्यादा इससे कम लगेगा। तो देखिए कौन से क्वांटिटी में कितना मसाला लिया। अब ये जो दाल दिख रही है ना, जो राई की दाल है यानी मस्टर्ड सीड जो होते हैं ना, उसकी दाल हमने ली है 4 टेबल स्पून, लगभग 20 ग्राम लिए हमने। और ये दाल देखिए इस तरह की होती है, एकदम पीली, इसके ऊपर का छिलका उतरा हुआ रहता है, इस बात का ख्याल रखें। और अगर हम मस्टर्ड लेंगे यानी इसके ऊपर जो छिलका रहेगा तो अचार हमारा काला पड़ जाएगा, तो इसलिए मेक श्योर आप जो है तो राई ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। 8 टेबल स्पून यानी 50 ग्राम जो है तो हमने धनिया यूज़ किया था। अगर आपको ज़्यादा मसाला पसंद ना हो तो धनिया की क्वांटिटी आप थोड़ी सी कम भी कर सकते हो। हाफ टी स्पून मेथी लेंगे, जिसे मेथी दाना कहते हैं, बिल्कुल कम लेना है। हाफ टी स्पून जो है तो हमें कलौंजी लेना है। 10 जो है तो काली मिर्च लेना है, 10 लौंग लेना है, 2 टेबल स्पून जो है तो ज़ीरा लेना है, 2 टेबल स्पून जो है तो सौंफ लेना है। तो बिल्कुल परफेक्ट ये क्वांटिटी है। इसे हम एक कढ़ाई में डालेंगे और हल्का रोस्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें नहीं भूनना, एकदम हल्का, जिसकी थोड़ी थोड़ी खुशबू आने लगे ना, बस उतना ही हमने इसे भूनना है। देखिए सिर्फ 5 से 10 मिनट हम स्लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे। इसकी जो है तो हल्की हल्की खुशबू आने लगे तब तक हमें भूनना है। तो देखिए ये भून कर रेडी हो चुका है। बस इसी तरीके से हम कढ़ाई में इसे रहने देंगे ताकि जो है तो ये थोड़ा क्रंची हो जाए, ताकि ये पीसने में आसानी से आए और एकदम इसका अच्छा पाउडर बने। अब देखिए हाथ में लेकर मैं बता रही हूँ कि ये कैसे किस तरह का हमें चाहिए। तो अब इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पर जो है तो हमारा मटन अच्छी तरीके से गल चुका है।
देखिए, मटन हमें इतना गलाना है कि सेवेंटी परसेंट जो है तो मटन पक जाए और थर्टी परसेंट इसी तरीके से थोड़ा सा कच्चा रहे, क्योंकि हम इसे फ्राई करेंगे, फ्राई करने में गल जाता है। इसका जो पानी है पूरा सुखा लेना है और इसे थोड़ा ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद देखिए हमने गैस पर पहले ही जो है तो ऑयल रख दिया था। ऑयल को पहले अच्छी तरह से हमने गर्म होने देना है। ठंडे ऑयल में हम जो मटन के पीसेस है बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना। और ये ऑयल हमने लिया है 700 ग्राम। इतना ऑयल पूरा जो है तो हमें अचार बनाने के लिए लगेगा। जितना भी हमें अचार बनाने के लिए ऑयल लगेगा उतना हमें एक कढ़ाई में ले लेना है। उसमें पहले जो है तो हमारे बोटियों को फ्राई कर लेना है। तो फुल फ्लेम पर हमें फ्राई करना है, इस बात का आप ज़रूर ख्याल रखिए। अगर स्लो फ्लेम पर हम बोटियों को फ्राई करेंगे तो ये जो बोटियाँ पूरा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगी और जो हमारा अचार का टेस्ट है वो सारा बिगड़ जाएगा। तो अगर आप वीडियो पूरा फुल वॉच करेंगे तो आपको हर एक टिप्स एंड ट्रिक्स जानने को मिलेंगी। तो देखिए यहाँ पर बोटियाँ एकदम ब्राउन ब्राउन हो चुकी थी। इतना हमें जो है तो बोटियों को फ्राई करना है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो हमें इतनी भी ब्राउन नहीं करना है कि ये एकदम क्रिस्पी हो जाए या कड़क हो जाए, बस हल्का हमें थोड़ा सा कलर चेंज करना है इसका, ताकि ये सॉफ्ट भी रहे और थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो। तो इस तरह से जो है तो हम इसे बोटियों को निकाल लेंगे। हमारे जितने भी बैच होते हैं तो हम फ्राई कर लेंगे। तो हमने दो किलो में 700 ग्राम ऑयल यानी तीन पाव ऑयल हमें इसमें लग जाए, क्योंकि हमें ये जो अचार है थोड़ा ज़्यादा समय तक रखना है, इसलिए ऑयल ज़्यादा लगेगा। अब देखिए इस तरीके से जो भी हमारा मटन बचा हुआ है वो भी हम फ्राई कर लेंगे, क्योंकि जो मटन होता है तो वो बहुत ही कम हो जाता है, तो इसलिए हमें मटन की क्वांटिटी ज़्यादा लेना है। तो देखिए पहले ऑयल को अब इस बात का ख्याल रखिए कि इसमें जो हम मसाले यूज़ कर रहे हैं तो ये जब हम डालेंगे तो ऑयल ठंडा होना चाहिए, यानी जितना हमारी उंगली डिप हो सके उतना हमें ऑयल को ठंडा रखना है। इसमें टू टेबल स्पून जो है तो हमने राई दाल लिए, हाफ टी स्पून सा, साबित वाली राई लिए, वन टेबल स्पून ज़ीरा लिए, कड़ी पत्ता लिया एक मुट्ठी, और लाल मिर्च पाउडर आप आपके हिसाब से जितनी आपको पसंद हो उस हिसाब से आप ले सकते हो। तो देखिए यहाँ पर हम इसे ठंडे ऑयल में डालेंगे। थोड़े मामूली ऑयल हमारा गर्म है, ज़्यादा गर्म नहीं है ऑयल, और इसमें हम डालेंगे। अगर गरम गरम ऑयल में डालेंगे तो ये मसाले सारे जल जाएंगे, इस बात का ज़रूर ख्याल रखिए। अब इसमें जो हमारी फ्राई की हुई जो बोटियाँ हैं वो भी डाल देंगे। देखिए इस तरह से ये बोटियाँ भी डाल देंगे साथ में। अब इसमें जो मसाले की मैंने आपको सारी चीज़ें बताई थी उसे हमने मिक्सी के जार में एकदम अच्छी तरीके से फाइन पाउडर बना लिया था, यानी थोड़ा सा दरदरा और थोड़ा सा फाइन बनाना है हमें, और वो वाला पाउडर भी हम डाल देंगे। जो मसाला मैंने आपको आगे बताया है ना, जिसमें धनिया वगैरह था, तो उसे पीस लेना है हमें, जिससे हमने रोस्ट किया था उसे पीस लेना है। पीसा हुआ ये मसाला है। इसमें वन से टू टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे ताकि इसमें बहुत ही अच्छा बढ़िया सा कलर आ जाए। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे इसमें, नमक डालेंगे अपने जायके के मुताबिक, ऐसे मिक्स करेंगे। अब इसे चटपटा बनाने के लिए मैं आगे आपको वीडियो बता, वीडियो में बताती हूँ कि क्या यूज़ करना। पहले इन सारे मसालों को मिक्स कर लेना तो लेकिन माइल्ड सा जो है तो ऑयल गर्म होना चाहिए, एकदम ठंडा ऑयल नहीं चाहिए हमें। अब देखिए सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे बढ़िया तरीके से हमने मिक्स कर लिया है तो इसमें ऑयल जो है तो डिप डिप रहना चाहिए, यानी डूबना चाहिए पूरी हमारी बोटियाँ जब ये ख़राब नहीं होगा। और ये जितना जितना मुरेगा अचार तो फिर हम राइस के इसके साथ में खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। एकदम जब के जब हम बनाएंगे और जब के जब खाएंगे तो इतना टेस्ट नहीं देगा, लेकिन जैसा जैसा ये मुरते जाएगा वैसा वैसा टेस्ट देगा। अब एक इस तरीके का बड़ा सा हम बोल ले लेंगे, इसमें जो है तो ये अचार को डाल देंगे। अब देखिए इसका कलर कितना शानदार आया है, कितना बढ़िया कलर आया है। अब जो है ना तो इसमें हम क्या करेंगे, 10 से 15 नींबू लेंगे, या तो नींबू का रस ले लेंगे या फिर हाफ कप ऐसा विनेगर ले लेंगे, जो आपके पास में अवेलेबल है। विनेगर से जो है तो इतना जो है तो टेस्ट नींबू वाला नहीं आता, नींबू से जो है तो बहुत ज़्यादा झटपट और चटाकेदार टेस्ट आता है, लेकिन हमारे पास में अभी फ़िलहाल इतने नींबू अवेलेबल नहीं थे तो हमने विनेगर इस्तेमाल कर दिया। देखिए इस तरह से विनेगर और नींबू हम इसलिए मिलाते हैं कि ये जल्दी ख़राब ना हो, ये फ्रिज के बाहर भी रहेंगे ना तो अचार जल्दी ख़राब नहीं होगा। अब इसे भी अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है। अब देखिए इसमें कितना अच्छा रेशियो, कितना अच्छा कलर हो गया। आप इसे एक महीने तक तो अगर फ्रिज के बाहर भी रखेंगे ना तो ये ख़राब नहीं होगा, और अगर आपको ज़्यादा दिन चलाना है तो फिर आप फ्रिज के अंदर रखो इसे। तो लीजिए गाइज़, यहाँ पर हमारा gosht Ka Achar रेडी है। आप इसे एक महीना एयर टाइट कंटेनर में भरकर बाहर रख सकते हो, और अगर आपको ज़्यादा चलाना है तो फिर आपको फ्रिज में रखना पड़ेगा। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।